नमस्कार आज का हमारा पाठ है जामुन का पेड़ क्लास 11 से हिंदी आरों चेप्टर नमबर 18 चलिए जितने भी मैटोपोन पर्षन उत्तर हैं वो देख लेते हैं और सबी पर्षन यहां पर इस परकार से लिए गए हैं कि कभी भी एक्जाम में पूछी जा सकते हैं शुरू करते हैं पहला पर्षन है बेचारा जामुन का पेड़ कितना फलदार था और इसकी जामुने कितने रसीली होती थी यह समवाद कहानी के किस प्रसंग में आये हैं और दूसरा पुछा है इससे लोगों की कैसी मानसित्ता का पता चलता है तो बेचारा जामुन का पेड कितना फलदार था और जामुने कितनी रशीली होती थी ये जो समवाद है ये बाचित है कानी के किस प्रसंग में आया है ये समवाद सेकेट्रियेट के लोन में जामुन के पेड के गिरने से समधित है रात के आंदी में सेकेट्रियेट के लोन में खड़ा जामुन का पेड गि सुबह माली ने उसे देखा और कलर को को सूचना दे दी, वहाँ सबी एकठे हो जाते हैं, वे सबी जामुन के पेड़ की परसंसा में चर्चा करते हैं, किन्तु उन्हें उसके नीचे दबे वेक्ति की कोई चिंत्या नहीं है, और दूसरा परसंस है कि इसे लोगों की कैसी मान सिक्ता का पता चलता है, तो इसे लोगों की स्वेदन सुनेता तथा स्वार्थ परता का पता चलता है, सरकारी अमले को जामुन के पेड़ से लाप मिलता था, अतवे उसके गुन गाते थे तथा उसके गिरने का दुख वेक्त कर रहे थे, उन्हें दबे वी जिंदा आदमी कि पीड़ा से कुछ लेना देना नहीं है अगला पर्शन है दबा हुआ आदमी एक कवी है ये बात कैसे पता चली और इसे जानकारी का जानकारी का फाइल की यात्रा पर क्या असर पड़ा तो जब रात को माली ने दबे वे आदमी के मुह से खिचडी डाली तो उसे ये भी ब कह डाला ये तो माना की दगा फूल नं करोगे लेकिन खाक हो जाएंगी हम तुम को खबर होने तक ये सुनकर माली ने पुचा क्या तुम सायर हो दबेवे आदमी ने का हाँ तो माली ने चपरासी को चपरासी ने कलरक और कलरक ने हैड कलरक को बताया और पुरे विभाग में ये सूचना फैल गई कि ये निर्ने लिया गया कि न एगरी कल्चर और न ही आर्टी कल्चर इस व्यक्ति की फाइल कल्चरल डिपार्टमेंट को दे दी जाए अब फाइल पर नए सीरे से विचार होने लगा इसे साइथ अकादमी की केंद्रिय साखा का मेंबर चुन लिया गया पत्नी को भत्ता देने की बात भी कई गई पर पेड की बात वहीं की वहीं रही उसे काटना संभव न हुआ इस बात की फाइल जहां की तहां रही अगला परशन है कर्शी विभाग वालों ने मामले को हार्टी कल्चर विभाग को सोपने के पिछे क्या तर्क दिया तो कर्शी विभाग वालों ने तर्क दिया कि कर्शी विभाग को अनाच और खेती बाड़ी से समंदित मामलों में फैसले लेने का दिकार है जामुन दी इस प्रकार प्रसासनिक बासा में बात कर उन्होंने अपना पल्ला-जहाड लिया दबे आदमी के प्रतीम मान भी समयना तो दूर दूप तक नहीं थी कारियालें की कारिये प्रणाली का यथार्थ चित्रण है परशनल्बर चार इस पार्ट में सरकार के किन किन वी की चर्चा की गई, इस पार्ट में अन्य सरकारी कारियलों के Нाम का उलेक किया गया, जिसमें परत्तलियार्ट जो सरकारी सचेवाली है, दूसरा है हाडिकल्चर जर। कि जो उध्यानों की वेवस्ता देखता है, बाग बगी चे लगाता है एगरी कल्चर डिपार्टमेंट जो कर्षी विभाग होने के नाते फसल और पैदावर आदि की व्यवस्ता देखता है, पुलिस विभाग कानून व्यवस्ता देखने का दावा करता है, मेडिकल डिपार्टमेंट जो रोगियों और बिमारों का इलाज करता है, कल्चरल डिप भाग उपचारिकताओं में पड़े हुए हैं आगे कुछ और मेहत्वपुन पर्षन है उनको भी देख लेते हैं यहां कहना कहां तक युक्ति संगत है कि इस कानी में हासे के साथ साथ करूना के भी अंतर धारा है अपने उत्तर के पक्स में तर्क दें तो हासे और वेंग दो दबे हुए मनुष्य पर दया आती रहती है और सहज और स्वभाविक रूप से उठने वाला भाव है एक दूसरी स्तती हुए है जब हर रात माली उस दबेविया आदमी के मूँ में डाल चावल की जड़ी आदी डालता है और रुख्य मावल में कहीं एक समेला को देखकर पाठट में करूना का संचार होता है कुछ अन्य मैतवपुन पर्षन है पाठ का सीर्षक जामुन का पेड़ सरवादिक मैतवपुन दबेविया आदमी की उपेक्षा करता है इस कथन के पक्स और विपक्स में तर्क दीजिए तो ये पाठट एक हास्य वेंग के कथा है इस जामुन भी हो गई है इस प्रकार के वर्णन में सारी कथा अंधर में गिरे पेड़ पर निर्भा करती है पेड़ के नीचे दबा आदमी तो सभी भी भागों उचादिकारियों के लिए मैतवहिन है तबी पेड़ के काड़ विदेशी समंध बिगड़ने और आदमी को काट पेड़ कटने से कौनिसी देश से भारत की समंध बिगडने की समभावना थी और क्यों के जामुन का पेड़ काटने पर पिटोणियां राज़े से हमारे समंध सदा की लिए बिगड़ जाने कालन ये था कि इस पेड़ को दस सान पूर्वे पिटोनिया राज्य के परदानमंत्री ने स्में सेकेटरियेट के लोन में अपने हाथों से लगाया था अता आदमी की जानका क्या एक देश के साथ बने बनाए सबंदों को बिगाड़ना अनुचित था इसलिए पेड़ को काटने की बात वहीं रोग दी गई जामुन का पेड़ पाट का वेंगे इसपश्ट करें अच्छा परशन है जामुन का पेड़ पाट के कारिया ले तोर तरीकों में पाये जाने वाले विश्तार की निर्थकता और पदों की करम संख्या की हास्यास पद दसा पर करारी चोट की गई है मानिवे सवेंदना की कितने उप्यक्षा की जाती है इस पर वेंगी किया गया है एक मामुली सी बात के लिए सरकारी दप्तरों में कई-कई दिन लग जाते हैं आरो पर तेरो जिम्यदारी से पलाइन और काम के प्रती उदासिंता के चलते एक प्यक्ति की जान चली गई इस तरह से सरकारी कामकाज है वो बहुत ही कानून के पेचीदे दाव पेंच से होकर निकलते हैं जिससे बहुत सारे काम अटक जाते हैं अगला परशन है इस पार्ट में आए किनी दो करुणा पूर्ण रश्यो को अपने सब्दों में हुले कीजिए पूरी पाट में माली एक ऐसा पाड्र है जो मानुए संवेड़ना के अधार पर दबे उए आदमी के साथ सदेव बना रहता है उसे निकारने के लिए सबसे निवेदन करता है रात को से मुह में दाल चावलों के जली डालता है जब वह दबे हुए आदमी के मूँ में भोजन डालता है तो पाठा के मन में करूणा का भाव आता है और दूसरा पाठ का अंतिन द्रश से जब प्रदानमंत्रीनेस में सारी जिमेदारी अपने सिर पर लेकर पेड काटने का होकम दिया फाइल पूर्ण हो गई के साथ ये द्रश से आया कि दबेवी आदम का जीवन पूरा हो गया उसकी सांसे रुप गई सरी ठंडा पड़ गया मूँ में चीटियों की एक अतार जारी थी सिदेखकर पाठा का इर्दे करूणा से भर उपता है सरकारी दप्तरों में उप्चारिकताओं की उलजन मनुशी की जीवन से भी बड़ी है सिद कीजिए ये भी अच्छा परशन है पाठ के आदार पर ये कथन पूर्ण तैस सत्ते है एक सामान इसी गटना थी कि पेड की निचे एक आदमी दबा है तो किसी भी तरह से निकाल देना चाहिए था पेड सरकारी दप्तर के लोन से की रहा था इसलिए गटना भी सरकारी हो गई अगला परशन है जामुन का पेड पाठ में सबसे मुरकता पूर्ण कौन सा प्रसंग है यूँ तो सारी परक्रिया ही वेंगे के साथ साथ खास्यस पद है प्रन्तु जिस समय एक मनचला आदमी ये सुझाओ देता कि पेड नहीं काटा जा सकता तो आदमी को काट लिया जाए आदा आदा सरीर दोनों तरफ से निकाल कर प्लास्टिक सर्जरी करवा ली जाए मेडिकल भी भाग को ये कारिये सोब दिया जाता है और उन्होंने आकर दबे वे आदमी के रख्चा प्रत और धड़कन आदी की जांस के बाद जो रिपोर्ट बेजी वसरवादी खासस्पद है उस रिपोर्ट में का गया कि इस आदमी की सर्जरी हो जाएगी और सफल भी रहेगी पर आदमी मर जाएगा यही प्रसंग मुरक्ता की चरम सीमा है अंतिम पर्षन है पेड के बजाए आदमी को काटने की सला पर अपने विचार विक्त करें उत्तर है सरकारी निस्क्रियता समेंदन हिंता की यह प्राकाश्टा है सरकार की नजर में मानवेता कुछ नहीं पेड को काटने की बजाए जिन्दा मनुस्य को काट देना यह मुरक्ता पून कारी सरकार में ही हो सकते हैं इससे पता चलता है कि अपनी बला टालने या अपसरों को खुस करने के लिए निरथक मुरक्ता पून सुझाओ भी दिये जा सकते हैं तो जामुन का पेड इसके पर्षन आपको कैसे लगे इन पर्षनों के उत्तर आपको किस अद तक समझ में आए जरूर कमेंट बॉक्स में बताईएगा और इन पर्षनों उत्रों के माद्यम से जरूर ये पाठ का सार भी आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा थैंक्यू सो मज़